आजादी के अंदोलन के वक्त 137 साल पहले भारती राष्ट कॉंग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर 1885 को बॉम्बे में दास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में बहतर पर्तिमीदों के उपस्तीती में हुई थी कॉंग्रेस के स्थापक मासचीव ए ओ हीूम थे जब तब वरिष्ट निता व्यमिस चंद्र बनेर जी को अध्यक्ष बनाए गया था इसके बाद से हर साल पार्टी अपना स्थापना दिवस मनाती है इस इसले में च्छतिसगर के बालोत जीला अंत्रगत गुंडेर देही में भी बनाए गया इस उसर पर जीला कॉंग्रेस उपाध्यक्ष डॉक्टर नरायन साहु ने कहा कि आज भारत ने प्रगति किये क्यो लोगतंद्र को मजबूत रखने का काम किया है सब को साथ लेकर चलने के सिधान्त को दर्शाता है प्रंतु आज भारत के मुल शिधान्तों पर लगतार हमले हो रहे हैं पूरे दिस्म नफरत का गड़ा खोदा जा रहा है और जनता महंगाई बिरुजगारी से परिसान है ल अपना दिवास ब्लाग कंग्रेस को मेंटी गुंडर्वी के दवारा इधाट कर लग गुंडर्वी में आजित किया गया जिसमें हमारे कंग्रेस पार्टी के आजादी को लेकर योगदान और उनके महापुल्सों का सभी का उन्में इस्मानन करते हुए बहुत ही अस्तों कर दो कि अकलास के साथ भी कारिकरम मनाया गया साथ ही सब्सक्राइब हो रहे हाथ से वह या परेकर गया पर यार की गई अक्ते के 138 साल फुरे भी हो चुके हैं कर ङसकी स्थापना का उद्देश था कि लोग लोगों को रोजगार मिले एकता में रहे और कांग्रेस के गुलामी के अधीन थे यह कांगरीशियों का ही युगदान है हमारे जो महापुरुस्वने इस देश को अपने खोन पसीने की सचाहिए करके इस देश को आजात कराया है लेकिन देखते हैं अभी जो वर्तमान जो हालात है एक बार फिर से देश गुलामी की उर है भारती अधियों